मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु। मार्गं सत्यं जीवन येशु, प्रियतम येशु, अनुपम येशु।
सबको जय यीशु की। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, आज के दिन में कलीसिया संत योहन बपतिस्ता की शहादत की स्मृति मनाती है। संत योहन बपतिस्ता ने प्रभु के लिए, प्रभु को स्वीकार करने के लिए लोगों को तैयार किया था, प्रभु का मार्ग तैयार किया था और मुख्य काम उसका ये था, असत्य से सत्य की ओर लोगों को लाना, जो अंधकार में जीवन बिताते थे उनको उजाले की ओर लाना, जो अधर्म का जीवन बिताते उसको धार्मिकता की ओर लाना उनका मुख्य काम था। और इस काम को करते हुए वो प्रचार प्रसार करते थे ताकि लोग सही रास्ते पर आएँ, सच्चाई के रास्ते पर आएँ, प्रेम के रास्ते पर आएँ, ईमानदारी के रास्ते पर आएँ और इस प्रकार से धार्मिकता का जीवन को जिएं। लेकिन ऐसा हुआ, हेरोद के पास जब वो गया, हेरोद के सामने सच्चाई जब उसने रखी, हेरोद को हालांकि इस बात, ये बात समझ गया, लेकिन हेरोद नहीं स्वीकार करना चाहता था, क्योंकि कहीं ना कहीं उसका रिश्ता गलत था उसके भाई की पत्नी हेरोदियस के साथ। और हेरोदियस भी नफरत करती थी, वो भी सच्चाई सुनना नहीं चाहती थी, पसंद नहीं करती थी। इसलिए षड्यंत्र रचते हुए हेरोद के माध्यम से यूहन्ना बपतिस्ता का सिर उसने कटवाया अपने लड़के को आगे करते हुए। आइए हम आज के इस वचनों को सुने। संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय छह पद संख्या सत्रह से उनतीस तक। हेरोद ने अपने भाई फिलिप की पत्नी हेरोदियस के कारण यूहन्ना को गिरफ्तार किया और बंदी गृह में बांध रखा था, क्योंकि हेरोद ने हेरोदियस से विवाह किया था और यूहन्ना ने हेरोद से कहा था, अपने भाई की पत्नी को रखना आपके लिए उचित नहीं है। इसी से हेरोदियस यूहन्ना से भय रखती थी और उसे मार डालना चाहती थी, किंतु वह ऐसा नहीं कर पाती थी, क्योंकि हेरोद यूहन्ना को धर्मात्मा और संत जानकर उस पर श्रद्धा रखता और उसकी रक्षा करता था। हेरोद उसके उपदेश सुनकर बड़े असमंजस में पड़ जाता था, फिर भी वह उसकी बातें सुनना पसंद करता था। हेरोद के जन्म दिवस पर हेरोदियस को एक सुअवसर मिला। उस उत्सव के उपलक्ष्य में हेरोद ने अपने दरबारियों, सेनापतियों और गलीलिया के रईसों को भोज दिया।
उस अवसर पर हेरोदियस की बेटी ने अंदर आकर नृत्य किया और हेरोद तथा उसके अतिथियों को मुग्ध कर लिया। राजा ने लड़की से कहा, जो भी चाहो मुझसे मांगो, मैं तुम्हें दूंगा। उसने और उसने शपथ खाकर कहा, जो भी मांगो, चाहे मेरा आधा राज्य ही क्यों ना हो, मैं तुम्हें दे दूंगा। लड़की ने बाहर जाकर अपनी माँ से पूछा, मैं क्या मांगूं? उसने कहा, यूहन्ना बपतिस्ता का सिर। वह तुरंत राजा के पास दौड़ती हुई आई और बोली, मैं चाहती हूँ कि आप मुझे इसी समय थाली में यूहन्ना बपतिस्ता का सिर दे दें। राजा को धक्का लगा, पर अपनी शपथ और अतिथियों के कारण वह उसकी मांग अस्वीकार करना नहीं चाहता था। राजा ने तुरंत जल्लाद को भेजकर यूहन्ना का सिर ले आने का आदेश दिया। जल्लाद ने जाकर बंदीगृह में उसका सिर काट डाला और उसे थाली में लाकर लड़की को दे दिया और लड़की ने उसे अपनी माँ को दे दिया। जब यूहन्ना के शिष्यों को इसका पता चला तो वे आकर उसका शव ले गए और उन्होंने उसे कब्र में रख दिया। प्रभु का सुसमाचार। प्रभु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, हम देखते हैं यूहन्ना बपतिस्ता का सिर राजा हेरोद ने कटवा दिया इस वजह से क्योंकि उसने सच्चाई सामने रखी। हेरोद के सामने सच्चाई रखी कि हेरोद का जीवन अधर्म से भरा हुआ है, अंधकार में वो जी रहा है। इस बात की सच्चाई जब सामने रखी, अपनी भाई की पत्नी हेरोदियस को रखना आपके लिए उचित नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये अधर्म है, ये गलत काम है। जब बता दिया हेरोद को, हालांकि धक्का लगा, अच्छा नहीं लगा, फिर भी हेरोद एक प्रकार से बंधनों में जकड़ा हुआ था हेरोदियस के वजह से। और हेरोदियस भी जब नफरत करती थी यूहन्ना बपतिस्ता से, इस वजह से क्योंकि वो सच्चाई सामने रखता है। और इस प्रकार से हम देखते हैं जो लोग सच्चाई को पसंद नहीं करते, सच्चाई को दबाने की कोशिश करते, असत्य के मार्ग में चलते हैं, अंधकार में रहते हैं, अंधकार में जीते हैं, अंधकार की शक्तियों के द्वारा जकड़े हुए रहते हैं, इसलिए उनके कार्य, उनके कार्य नुकसानदायक, दूसरों को कष्ट पहुंचाने वाले, दूसरों को दर्द देने वाले, दूसरों को मुसीबत पैदा करने वाले ऐसे कार्य होते हैं। और यही बात हेरोद और हेरोदियस मिलके ये काम करते हैं। उस परमात्मा, उस, अ, महापुरुष के साथ, उस यूहन्ना, अ, बपतिस्ता के साथ जो प्रभु के मार्ग तैयार करने के लिए इस धरती पर आए थे। आज भी हम देखते हैं समाज में, दुनिया में, चारों ओर अगर हम दृष्टि लगाएं, जो सत्य पर चलता हो, जो धार्मिकता का जीवन जीने के प्रयास करता हो, जो ईमानदारी से काम करता हो, अपनी जिम्मेदारी निभाता हो, जो, अ, कभी अन्याय ना करता हो, उस व्यक्ति के लिए बाकी सभी लोग उसको टारगेट करते हैं, जल्दी उसका ट्रांसफ़र करते हैं, उसको हटा देते हैं, क्योंकि अधिकांश लोग अंधकार की शक्तियों से संचालित होकर जीते हैं, कार्य करते हैं, अपनी रोजी, अ, रोटी कमाते हैं। लेकिन प्रभु हमें बताता है, विजय होगी तो सत्य की होगी, विजय होगी तो सत्य की होगी। सत्य तुम्हें आज़ाद कर देगा। जिसके अंदर सत्य नहीं है वो एक प्रकार के बंधनों में रहता है। जैसे हेरोद एक बंधनों में था, हेरोदियस बंधनों में थी और उनका जीवन अंधकार से संचालित था। सच्चाई पर अगर हम जिएंगे, तकलीफ जरूर होगी। यूहन्ना बपतिस्ता के जैसे लोग पसंद नहीं करेंगे, कहते हैं सच्चाई कड़वी होती है, लेकिन प्रभु यीशु ने हमें यही सिखाया, सत्य तुम्हें आज़ाद कर देगा। और उस सत्य को स्वीकार करें, सत्य पर जिएं, सत्य पर आधारित हमारा जीवन हो। भले ही दुख उठाना होगा, चुनौती होगी, कठिनाई होगी, लोग विरोध करेंगे, लोग पसंद नहीं करेंगे, लेकिन हमें जीना है ईश्वर के सामने जो उचित है वो जीवन जीना है। ईश्वर के सामने जो नेक है, अच्छा है, आदर्श है, वैसा जीवन जीना है। दुनिया के सामने हमें अ-, अपने को अच्छा प्रस्तुत नहीं करना, यानी कि दुनिया के सामने हमको साबित नहीं करना, हमें साबित करना है उस ईश्वर के सामने जो हमारे हर सोच को जानता है, हर भावनाओं को भांपता है, हर कार्यों को जानता है। इसलिए उस ईश्वर के सामने एक, एक शुद्ध पवित्र सच्चाई का, ईमानदारी का जीवन हम सभी बिताएं और निश्चित रूप से वो प्रभु हमें पुरस्कार देगा। प्रभु यीशु ने ये कहा, शरीर को मारने वालों से मत डरो। शरीर को मारने के बाद वो कुछ नहीं कर सकते, उससे डरो जो तुम्हारी आत्मा को मार सकते। इसलिए भाइयों बहनों, हम इस बात पर, इस बात पर ध्यान रखें, शरीर हमारा कितना भी स्वस्थ क्यों ना हो, एक दिन मर जाएगा। यूहन्ना बपतिस्ता का सिर काट दिया, वो मर गया, लेकिन उसकी आत्मा को हेरोद मार नहीं सका। हेरोदियस यूहन्ना बपतिस्ता की आत्मा को मार नहीं सकी। इसलिए प्रभु यीशु ने हमें यही कहा, जो शरीर को मारता उससे मत डरो, चाहे बीमारी से मर जाए, दुर्घटना से मर जाए, या वृद्धावस्था में मर जाए, जैसे भी मर जाए, शरीर मर जाएगा, लेकिन आत्मा नहीं मरनी चाहिए। और आत्मा को जीवित रखने के लिए हमें यूहन्ना बपतिस्ता के भांति सच्चाई के मार्ग पर चलना होगा, ईमानदारी के मार्ग पर चलना होगा, न्याय के मार्ग पर चलना होगा, शांति क्षमा के मार्ग पर चलना होगा, प्रभु के मूल्यों पर, सिद्धांतों पर चलना होगा। तब जाके हम अपने आप को वो सच्चाई के मार्ग पर चलते हुए अनंत जीवन के सुख प्राप्त कर सकते हैं। आज के इस दिन में हम प्रार्थना करें, संत योहन बपतिस्ता के मध्यस्थ मांगे, हम भी हिम्मत रखें, साहस रखें सच्चाई पर जीने के लिए, सच्चाई पर आधारित जीवन जीने के लिए। किसी प्रकार के असत्य या अंधकार की बातें या झूठ हमारे जीवन में ना आए, बल्कि प्रभु जो पस-, प्रभु को जो पसंद है वही जीवन जीते हुए हम प्रभु की महिमा करें, वही प्रभु हमारी सहायता करें, हमारी मदद करें।